कि सभी को नमस्ते योग वस्वास्थे के इस विशेश का रिक्न में आप सब का हार्दिक स्वागत अभिनंद आजम जान रहें साइटिका के पेन में ग्रेडरिसी के पेन में कौन-कौन सी ऐसी हटियों की क्रियाएं आवश्यक रूप से हमें करनी चाहिए जो कि ये साइटिका के पेन में विशेश लाबकारी होंगी साइटिका पेन कहते किसको हैं साइटिका पेन कहते हैं कूले से एक नर्व शुरू होती है वो जाकर के पैर की एड़ी में समाप्त होती है अब इस नर्व का डिसलोकेशन कह दिया जाए इस नर्व के सूजन कह दिया जाए इस नर्व में पोश्यक तत्वों की कमी कह दिया या किसी भी प्रकार की अन्य समस्या कह दिया ये सब साइटिका के पेन को जनरेट करती है जिनकी शिया्याटिक नाड़ी सइटिकक की नाड़ी बिगड़ जाती है इसके बिगड़ने के कारणों पर आज आपकी इऊक तना वेहं कूले के जैसे निकलने वाली जो न grinding ने खिजने निर्वह है अघर दर्द कर रही है तो स Rightिक का रोग कहलाता है yeah लंगडी वाई भी कहलाती है और यह ग्री ध्रसी भी कहलाती संस्कृत भाशा में इसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी ऐसी हटियों की क्रियाएं होती हैं उन क्रियाओं को आज हम देख रहे हैं काफी सारे धर्शकों का मेरे पास पहले भी कॉल आया तो मैंने उनको कहा था म पुरा एक प्रोग्रामी अलग साथ उनकाप्र बना दूँगा तो आज इस अलग से प्रोग्राम पर आपनि साइटिण कोची करने के लिए कि तो आराम पाने के लिए देख रहे हैं कि मंत्र पाठ के साथ में प्रार्म करते हैं सबसे पहला अभ्यास साइटे का पेन के लिए है सबसे पहली प्रैक्टिस दोनों पैरों को सामने की और ले जाए पैरों के सुक्ष्मियायम जरूर करें श्वास पूरा भरके इसको आगे की तरफ पैरों को खींचे देखिए मेरी पैर आपको दिख रहे होंगे पूरी तरह से खींचे पीछे से आप थोड़ा आराम दायक इस्तिदी में भी बैठ सकते है और जो दंडासन में बैठ सकते हैं सीधे होकर वो ऐसे भी बैठे है पूरा पूरा ऐसे आगे की तरफ खींच करके थोड़ा रोक किये फिर वापे साथ आईए अंदर की तरफ खींचिए ऐसे पांच पांच साथ साथ बार कर लीजिए और थोड़ा से रोक सकते हैं तो तीन तीन पांच पांच सेकंड एक एक अभ्यास में रोक किये पैरों को दूसरा भ्यास हम कर रहे हैं एक एडी को दूसरे पैर के पंजे पर रख लिया है फिर इसको विपरीद दिशा में इस अंगूठे को लगा दिया जैसे ये लेफ्ट वाला अंगूठा है न तो राइट साइड में ही लगाना है गुटने से गुटने को दबा दिया श्वास पूरा बाहर और गर्दन दूसरी ओ ऐसे ही इसके दूसरे पैर से भी ऐसे करना राइट वाला पैर उपर है लेफ्ट वाली साइड में ही संगूठे को लगा दिया श्वास बाहर गर्दन दूसरी ओड़ी जहां दर्द है माँ पर मन को टिका के रखो इस क्रिया को भी तीन तीन पांच पांच बार करिए अगली क्रिया इस गुटने को ऐसे फोल्ड करके इस पैर को इस जंगा पर रख लीजे श्वास बाहर और इसको च्छाती से लगाने का प्यास कीजिए दबाईए श्वास भरे इसको दबा करके नीचे ले जाए उपर से ऐसे दबा कर इसको भी पांच पांच बार कर लीजिए मैं दो दो बार ही करके बता रहा हूं तोड़ी देर रोकना जरूर चाहिए प्रिश्वास भरें साइटिका में आगे जुकने से बचें साइटिका में कुछ लोगों को कमर दर्द भी होता है साइटिका आजकल जवान लोगोंको भी होने लगा है 25-30-30-20-20 साल के लोग भी हमारे पास पेशेंट के रूप में आते हैं तो वो भी बताते हैं कि साइटिका पेन हो गया या उनके लक्षणों से पता लगता है कोई 35 साल का 30 साल के 35, 40, 40, 50 साल में तो हो जाता है आप साइटिका पेन वालों को जो जो सावधानियां बता रहे हैं उनको द्यान रखें उनको कारें को ना करें जो करने के लिए मना किया जा रहा है यह करना है अगली क्रिया अपने ही गोदी में अपने इस पैर को यहां से लॉक कर दिया और इधर से गुटने को यू लॉक कर दिया इंटरलॉक यहां से किया दाएं बाएं यह चलाया जैसे किसी बच्चे को गोदी में अब जूला जूला रहे हैं इसी क्रिया को मैं सामने से दिखा रहा हूँ दूसरे पैर से यह भी बैठने वाली क्रियाओं को ही बता रहा हूँ अगला अभ्यास तितली या बटरफ्लाई दूनों एडियों को पूरे पैरों के तल्वों को सब को पास में कर लिया एडियों को अंदर की तरफ लगा दिया श्वास भर के ऊपर उठाया श्वास शोड़ते विन नीचे तक ले गए पूरा नीचे दबा दिया पूरी तरह से नीचे दबा दिया ऐसे करते रहें लगाता है जिनको साइटिका में अपनी जंगा से लेकर पैर तक दर्द है और साथ में कमर पर भी दर्द कमर में भी दर्द है उन लोगों को आगे जुकने वाला कोई अभ्यास नहीं करना है देखो कुछ बटरफलाई कुछ लोग यह यह भी करते हैं इससे कुछ फायदा नहीं वाला इससे विशेश फायदा नहीं होगा आपको फायदा करना है तो हर बार इसको आगे अपने पास ले आए हर बार उपर पूरा उठाए हर बार पूरा नीचे लगाने की कोशिश करें ऐसे हैं विशेश फायदे का मतलब पूरी क्रिया करेंगे तो फायदा होगा नहीं कि दो आसन ऐसे हैं जो साइटिका पेन वालों को करने चाहिए हैं तीन आसन ऐसे हैं तीन आसनों में सबसे पहला अभ्यास वक्रासन का एक पैर को ऐसे मोड़ लिया जाए ऐसे सीधा रखा जाए कौनिया हमारे पीछे से ऐसे लगती भी हो जब दाया पैर मोड़ा है न तो बाएं वाले हाथ को ऐसे उपर उठा लिया और अंदर से लॉक करते हुए श्वास पूरा बाहर इसको यह लगाकर इसको यह पकड़ ल हो जाए है एक से इतना परफेक्ट हो जाया आपको कोशिश करनी जितना हो रहा इतना ना इतना को पैर को यह लगा रखा रहा है अंदर कोई स्पेश ने छोटा हूआ ऐसे ने कि यह कर रखा ऐसे करना कि उसी अंदर से दूसरे वाले हाथ से राइट वाला मोड़ा तर इसको कहते हैं वक्रासन इसमें मैं 10-15 सेकंड रुक कर आपको बता रहा हूं आपको ज्यादा से ज्यादा समय तक रुखना चाहिए जितना आप सहस्ता से रुख सकें ऐसे ही दूसरी तरफ से भी इसको दूसरे पैर से भी करना ऐसे लेफ्ट वाला मोड लिया राइट वाला हाथ उपर उठाया और अंदर से लिया श्वास पूरा बाहर इसको दबाया लॉक किया दूसरी तरफ से गुम गए और वापस पीछे गुम गए श्वास पूरा बाहर कसके रख दिया तोड़ी देर श्वास भड़ते भी वापस आ गए इसी के दूसरे अब्यास को जिसको हम अर्द मत्सेंद रासन कहते हैं कैसे करेंगे एक ये लगाया और इसके ठीक विपरीद दिशा में इसको पलटके रख दिया इसको क्रॉस लगा दिया और दूसरे वाले पैर को ऐसे अंदर समेट ल है अब दूसरे वाले आज से जैसे राइट वाला उपर है न लेफ्ट वाला ऐसे उपर से ले आएंगे श्वास बाहर होगा और इसको यूं लगाया और दीरे दीरे पीछे गूंगे पीछे वाले आथ प्रकूब जोर श्वास बाहर कि श्वास बढ़ते वापिस आजाओ । दूस honey ने से आज जाओ दूसरी तरफ से इसको कर लो लेफ्ट वाले को उठाया ऐसे विपरीद्ध दिशा में लगाया है राइट वाले को असे अंदर दबा दिया अंदर समेट लिया और राइट हेंड को य लाफ्ट वाला ऊपर राइट हैंड को उपर उठाया श्वासपूरा बाहर और इसको यू लगाया और दीरे दीरे ऐसे पी छे गूंगे कि यह बैठे बैठे करने वाले आसनों में विशेश आसन मुख्य रूप से साइट का के दर्द में आपके लिए लाबकारी है तीसरा और अंतिम आसन बैठने वालों में आकर्ण धनुरासन या आकर्ण धनुष्टंकारासन ठीक है कैसे होगा या फिर धनुष्टंकारासन भी कहते हैं इसको या आकर्ण धनुष्टंकारासन भी कहते हैं या फिर आकर्ण धनुरासन भी कहते हैं कैसे करना है लेफ्ट वाला पैर बाया वाला पैर दाया वाला राइट वाला हाथ इस अंगूठे को पकड़ लिया और इसको अपने कान के पास ले आए और दूसरे वाले पैर के भी अंगूठे को पकड़ लिया रिप्रीत हाथ से पकड़ना है दाएं को बाएं से बाएं को दाएं से एक सीधा है और एक को मोड करके यहां ला रहे हैं अपने कान के पास या कान से भी पीछे जैसे दनुश की डोरी खींचते हैं क्षत्रिय लोग इस प्रकार से हमें थोड़ी देर खींच कर रखना है उसे तरफ से दूसरे पैर से करना श्वांस पूरा बाहर होगा इसमें जहां दर्द है मन को केंद्रित करिए विचार करिए कि मेरा शरीर का वहां दर्द दूर हो रहा है जिसको मैं दूर करने के लिए नासनों को कर रहा हूं रीड की मजबूत होती है यह अच्छी बात है लेकिन बर्तमान में जो दर्द है न वह भी हमारा दूर होता है यह अब हमें केंद्रित रखते हैं लेटने वाले कुछ आउसन है लेट करके करने वाले कुछ आउसन हो जो विशेश रूप से सबसे ज़्यादा पहुँचाते हैं उन आसनों को भी हम अभी देखेंगे को भी निकी जैसे इस्थिति है सहस्ता से जो जो आसन कर सके वो जरूर कर ना कृश्य के तो मैंने 15-15 क्रिया हो जाएंगी कि आप साथ कर सके तो पांध साथ करिए लेकिन करना जरूर जिनको साइटिका पेन में कमर में और गुटनों में भी दर्द आ चुका है उन लोगों को इस मकरासन को करना चाहिए गोल गोल गुमा जिनको गुटनों में भी दर्द है गुटनों में गैप आ गया है कार्टिलेज घिस गई है गुटनों की ग्रीसिंग खतम हो गई है कम हो गई है उन लोगों को इन प्रैक्टिसेस को जरूर करना चाहिए सीधा और उल्टा दोनों तरफ चलाई है ऐसे ही लेफ्ट वाले बाहें वाले पैर को भी इसी प्रकार से ले जाए गोल गोल पूरा गोल गोल उल्टा भी चलाए दोनों को एक साथ मैं प्रतीकात्मक रूप से थोड़ा थोड़ा करके बता रहा हूं जरूरी नहीं है आप लोग इतना कम करें आप बढ़ा सकते हैं पहले दिन तो आप भी कमी करिएगा दूसरा अभ्यास सीख रहे हैं भोजंग आसन का दो आसन भोजंग आसन के इसमें काम बढ़ा अच्छ ना ना अभी तक के पूरे भाग को उपर उठा लेना कर आप श्वास बाहर वापस अधर ऐसे पांस सेकंड दस सेकंड पंदा सेकंड बीस सेकंड आधे-आधे मिनट तक कर सकते हैं इसको पूर्ण भूजंगासम की तरह से भी कर लेते हैं को कॉनिया सीधी इसको तिर्यक बुजंगासन की तरह से भी कर सकते हैं पहरों में फांसला दुनों हातों को ऐसे कंदों के नीचे श्वास बर की उपर उठाएं श्वास पूरा बाहर कंदे के पीछे से उपर से ऐसे पीछे देखें विपरीत वाले पैर की एडिए फिर श्वास भर के फिर उठाएं फिर्श्वास बाहर इंट विपरीत वाले एडिए लेफ्ट शोल्डर के उपर से राइट ही ल को देख रहे हैं वापस आजाएं यह कमर में भी दर्द जिनको है उन लोगों के लिए भी हैं अब चलतें शलब अब आसन के लिए अब साइटिका में बहुत विशेश रूप से लापकारी जो करिया है वह अब स्टार्ट हो रही है देखिए गांध्यान से सांस पूरा भरके दोनों हथेलियों को देखो जंगाओं के नीचे रख लेना है और ठोड़ी जमीन पार और गुटने जमीन पार सांस अंदर और दोनों जंगाओं के ठीक नीचे अथेदियां लगा दी स्वास भरा एक जंगा को ऐसे उपर उठाया पंजे को खीचा उठने को खीचा तोड़ी देर रोका और तोड़ी देर रोकने के बाद वापस आ गए पिर दूसरे तरफ से भी ऐसे ही करना सांस भरा उठाया तोड़ी देर रोका और दीरे दीरे वापस आ गए तिन तिन बार इसका अभ्यास करिए फिर उसके बाद दोनों पैरों से एक सांस उपर सांस भरके इसको उपर उठा ले तोड़ी देर रोकना फिर वापस आ जाना दूसरा अभ्यास कर रहे हैं शलबासन की सेकंड प्रैक्टिस कर रहे हैं कैसे करेंगे उसको एक हाथ को तो लेफ्ट वाले को तो कमर के पीछे बांद लेंगे राइट वाले को आगे निकाल दें तोनों पैर पास में श्वांस भरके राइट हैंड उपर लेफ्ट वाला पैर पीछे से उपर थोड़ा और पीछे से दिखाते हैं ऐसे यह यह देखो यह उठावाए ना है तैन कि श्वांस पर यह अब दूसरे तरफ से करो लेफ्ट वाला हाथ आगे करो राइट वाला हाथ ऐसे कमर से बांद दो कि पिर शांस भरके उठाओ एक हाथ और दूसरा वाला पैर विप्रीत वाला पैर थोड़ी देर रोक का करो कि यह सेकंड प्रैक्टिस होगे शलबासन की कैसे होगी दोनों हाथों को ऐसे कलाई से यूँ पकड़ लेना यह इसको पकड़ लो यह इसको पकड़ आगे से उपर उठाए कि यही आसन स्लिप डिस्क वालों के लिए और कमर के पुराने दर्द वालों के लिए भी विशेश रुप से लापकरी होते हैं पिर से देखें फिर से श्वांस भरें देखो दूसरे वाले कलाई से पकड़ पिर से खींचो रोको कि विश्राम थोड़ी देर ऐसे बालासन में आराम कर लो क्योंकि इत्ते आसन करने से थकान तो होना स्वभाविक है एक तरफ अथवा दूसरी तरफ फिर पीट के बल आ जाएंगे साइटिका में सबसे ज्यादा उप्योगी जो क्रिया है वह है एक पाद हलासन एक पाद अर्द हलासन या एक पाद उत्तित आसन कैसे होगा राइट वाले पैर को यूँ उठा करके थोड़ी दिर रोकें उप सांस को बाहर छोड़ देंगे दीर दीर वापस लिया है फिर सांस अंदर भरें फिर दूसरे वाले पैर को उपर उठाएं थोड़ी देर रोकें फिर सांस बाहर छोड़ते वे वापस अजाएं यह सबसे ज़्यादा उप्योगी क्रिया साइटिका के पेन में होती है इसलिए आपको इस क्रिया को तो करना ही करना है बाकियों में किसी में कमी पेशी कर दिया तो कोई बात नहीं लेकिन इस वाली क्रिया को तो जरूर करना है अभी जो शलबासन बताये थे तीन क्रिया है वह है और एक ये ये बहुत महतुपोन है श्वास भरते वे उपर उठाए और श्वास पूरा अंदर भर लेंगे इसको तोड़ी देर उपर रोके जाने गुटने से हैसे मोड़ना नहीं गुटना सीधा रखना और पूरा सीधा करना छोड़ते वे वापस भरें पिर दूसरे से दूसरे को उपर उठाएं तोड़ी देर रोकें भाहर वापस आजाए यह आवश्यक रूप से करने की अनिवार ये क्रिया है साइटिका पेन के लिए वैसे तो मकरासन मरकटासन भी किया जाता है जिनके साथ में कमर में दर्द हो भी लोग मरकटासन भी कर सकते हैं कैसे दंधू हैं कैसे दोनों आथोंको साइट मेंaaaa को लिए आठेले कार दिखाएं लए फूर्ड कर लिया पास में रख लिए श्वास बाहर एक तरफ गुट्णे दबा दी दूसी तरफ गड़दन १ूर्भ पास के में 2 बुट्ण है जुड़ा है श्वास भी महार श्वास इस रूप से हासन है क्योंकि साइटिका में कुछ लोगों की कमर में भी दर्द होता है कि शियाटिक वात नाड़ी कूले का दर्द और इसमें वासला रखें दोनों में गैप कर लिया एक को यूं लगाया एक पैड से गुटने को दूसरे गुटने को जमीन से लगा पिप्री दिशा में गर्दन श्वास बाहर कमर पर मन को टिका हैं आखे बंद ऐसे ही दूसरी तरफ से भी देखो अब यह है कि मर्कटासन का सेकंड पोस्चर थर्ड पोस्चर श्वास बाहर और इसको लगा दिया इस वाले हाथ से पकड़ लिया या इसके पास में ऐसे ले जाकर रोक दिया ऐसे इसको भी करना है इसको दूसरे तरफ से गर्दन दूसरी तरफ ऐसे हैं इनके कमर में दर्द नहीं है केवल स्याइटिका है उन लोगों को यह पादां गुष्ट नासास परशासन भी करना चाहिए देखो ऐसे पकड़ लिया इस पैर को श्वास बाहर और इसको यूँ इस गुटने से यूँ समाना अंतर है श्वास बाहर और पूरा श्वास बाहर होने के बाद इसे नाकून यहां फिर अंगूठे को अपने नाक से लगा जिनके साइटिका है वे लोग बड़ा उपियोगी आसनान के लिए लिए जिनके सर्वाइकल की प्रब्लम भी है सर्वाइकल स्पॉंडॉलाइटिस वे लोग गर्दन नहीं उठाना हो बस इतना सलाना है प पूरश्वास बाहर दोनों पैरों से ऐसे किया जा सकता है देखो अगर आए अगर अगर पवन मुक्तासन पहले एक एक पैर सिखाने ऐसे अगला अभ्यास कर दारें यह था पादांगुष्ट नासास पर्षासन और यह है पवन मुक्तासन दोनों पंजों को ऐसे दोनों पैरों को ऐसे खींच लें ऐसे लगाए श्वास पूरा बाहर पवन मुक्तासन यह बड़ा उप्योग्यास साइटी का पेन के लिए दबाएं पूरा दबाएं जिनके सर्वाइकल की प्रब्लम है वो गर्दन को ऐस आइसे थोड़ी देर रोक नान ऐसे दूसरी तरब बी ऐसे अब दोनों को एक सास बसक्राइब अब इंद्धा तक कैसे पकड़े थे पंजे को पंजे से आउगलियों से लॉक कर अब कैसे पकड़ना है ऐसे पूरा इंटर लाक करना हुश्वास पूरा बाहर दोनों में से एक गुटने से लगा दिए और चाहें तो ऐसे लगा करके आप ऐसे जूला भी जूल सकते इससे भी विशेश रूप से लाब होता है जो रीड की हड़ी है इस रीड की हड़ी की मसाज होती है यह मजबूत बनती है फ्लेक्सिबल बनती है और इतनी अच्छी हो जाती है कि इस को चला सकते है यह थोड़ा सा साइटी का पेन के लिए आज आपको बताया है कि थोड़ी देर ऐसे शव आसन में आराम करना शरीर पूरा ढीला छोड़ करके आराम दाय कि से लिए लंबे-लंबे श्वास भरना छोड़ना और उसके अलावा पूरा शरीर शितेल शितेल ढील धीला धीला ठीला छोड़ते रहे चोड़ते रहे ठीला जाना करना है फूरी तरह मिश्राम के लंबे-लंबे श्वास भरें चोड़ें भरें चोड़ें कि आपको कुछ आसन बताएं फिर भी किसी को यदि कोई संशय हो वह विक्ति और पूछ सकता है कमेंट सेक्शन में आप पेस्बूप यूट्यूब आदी पर जिस पर भी अमारा कायकम देख पा रहे हैं उस पर पूछ सकते हैं नहीं तो मेरे मुबाइल नंबर पर आप बात कर सकते हैं मेरा मुबाइल नंबर है 9828650092 इसमें एक उत्तान पादासन भी बड़ा उप्य होगी है जिनके इनिशल लेवल पर है मतलब ज्यादा बड़ा नहीं है साइटी का पेन उनके लिए यह उत्तान पादासन भी बड़ा होगी हो इसे उठाना यह नहीं बिलकुल स लिए उठान नुचा पाद तान यानि तान के रखना पार यानि पैर आसवना यह इसे आप को इदर करवट्स कर आप करके हमें आप कभी आप ले सब के लिए यह विशेश कारेक्रम रखा था आप सब को कि इन छोटी-छोटी क्रियाओं को करने से बहुत फायदा होगा जैसा अमारा विश्वास है हमने काफी सारे लोगों को बहुत सारे लोगों की साइटी का पेन में विशेश लाब पहुंचाया है एक एक एक्यूप्रेशर का पॉइंट देखते हैं वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन अब इस कारेक्रम में जितने संभव हो पाते हैं तो उतनों कोई देख पा रहे हैं देखो पांचे उंगलिया चार उंगलिया एक उंगूटा इनके बीच में चार गैप होते हैं यह एक होता है यह दो इनको चैनल कहते हैं यह तीन और यह चार इस वाले को चैनल को हमें यह दबाना चाहिए दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच मिनट तक इसको यह ऐसे अंगूठा चलाना चाहिए अंगूठे में नाखून काट करके यह यह चलाएगे पाइदा होगा बक्की बात है ना साइटिका पेन में बहुत फाइदा होने बागा इस टकने के ठीक नीचे आदा चांद अर्द चंद्र खूब दबाएं यह स्पाइन के स्पाइन की जो रिफ्लेक्स पॉइंट है इसको यहां यहां से दबाएं पिर यह वाला एक पूरा आदा चक्र है देखो ऐसा पैन का पिछला बाग लेकर के भी आप दबा सकते हैं पैन पैंसेल ऐसे दूसरी तरफ भी ऐसे इधर इस टकने के भी ठीक नीचे हर पॉइंट इतने सारे पॉइंट बता है ना हर पॉइंट में आपको दो-दो मिनट तो कम से कम चलाना ही चाहिए ऐसे दूसरे पैर में भी एक दो तीन चार तो और भी बहुत सारे पॉइंट यह पांच इस तरह से कुछ ऐसे हाथ में भी कुछ पॉइंट होते हैं देखो आथ में भी साइटी का का जिनको पेन है उनके लिए यह एक चैनल है यह ऐसे दबाए जो अभी पैर में बताया था यही आथ में भी है चीक है कैसे देखो अब आए इसे इदर भी है पिर यहां पर है अब भी बीच में दबा दिया कर आए पिर इदर दबा दिया कर आए इदर भी दूसरे आथ में भी अब यह देखो ऐसे पिर इदर आए पिर इदर यह चैनल पूरा चैनल है यह कूले का पॉइंट है देखो यहां से कंदे का यह बुटने का यह कूले का इसको यह दबा दिया करो इदर से पकड़ा यहां से दबाया अंगूठा इदर से यहां फिर ऐसे भी दबा सकते आए इदे को यह उंगली कतम हुए ना यह एक यह दू यह तीन यह पांस पॉइंट अ को यहां तक अपने को तीसरे और चौथे दोनों पॉइंट को यह दबाना है कि साइटिका पेन के लिए ऐसे यह पैर में भी है ना ऐसा नहीं कि पैर में नहीं है पैर में भी यह यहां पर है YouTube YouTube 72 अजमाइन चो एक चमच रोज बिना चुकावा कषी अजवाइन को सेवन करना चाहिए एक चमच लोग जिनके बहुत ज़्यादा समस्या यूग राज गुगुल और चंद्र प्रभावटी इनका सेवन करना चाहिए तो उसके भी काफी आराम आ तो मैंने आपको एक्यूप्रेशर यूग और गरेलू चिक्षा चारों ही आज की करेकर में बताई है आशा है आप सब लोग आज के से लाभानवीत होंगे काफी दिनों से साइटिका के करेकर्म की प्रतीक्षा चल रही थी आशा है उन सब मड़ यानि यानी मिट्टी का कौनतीं का लेब करना चाहिए साइटिका में मिट्टी तैयार कैसे की जाती है उसकी पठ्टी कहा कहा करनी यसे चीकreath का पेन में और भी हईडोटरापी जल्वरा कैसे कार्ण के साथ चप़ सब्सक्रा शूर्य के आगे की का कार्रक्र rhapos में बताएंगे आशा है आपने आज के करेक्रम को ठीक से देखा समझा और किया भी होगा यां आगे करेंगे भी इनको ही कर लें तो का काफी हद तक लगबग पूरी तरह से ठीक हो सकती है और प्रणयाम को जरूर करना शरीर में ऑक्सिजन लेवल की कमी नहीं होनी चाहिए प्रणयाम अनुलोम विलोम को आप बहुत सारा कर सकते हैं काफी सारी देर तक पांच मिनिट दस मिनिट फंद्रा मिट बीस मिनिट पचीस मिनिट आदा आदा गंटे तक करेंगे जल्दी ठीक हो जाएंगे कि दीरे-दीरे करिए यह कि habe कि ऐसे लंबे लंबे श्वास भर पेए औरहर यह विचार करके कि मेरा स्वास्ते और अच्छा और च्छा और अच्छा और अच्छा हाशा और ताफाह जरू मारा करो। प्राका मारते है विक्ति के अंदर दर्ड को कम करते वह होत को है कैका एक एक ऐसे कई की बार ठाका माई कि खुल के हैसा करो जो आज के अस्तर वे कल पिर मिलेंगे ओम श्यम जय हिन जय भारत।